नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आपके अपने ही चैनल GO vlogs पे एक बहुत ही शानदार हथेली के साथ। देखिए, ये हथेली जो है सात समुद्र पार से आई है और बहुत ही अच्छे व्यक्तित्व की और बहुत धनी हथेली भी हम इसको कहेंगे। इनकी जो धन की स्थिति है वो इतनी बेहतर किन रेखाओं के कारण हुई है, इस हथेली में निश्चित तौर पे देखने को मिल जाएगी और मैं उसको बताने की भी कोशिश आप लोगों को करूंगा। करोड़ों का काम इनका है और इनका जो काम दिया है ये पूर्व जन्म की कुछ ऐसी रेखाएं हैं जो इस जन्म में जो है इनको बहुत आगे ले जाएंगे, बहुत तरक्की दिलवाएंगे और धन के मामले में भी बहुत अच्छा रखेंगे। एक सवाल है, बहुत बड़े पद पे पहुंच पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे? मैं कहूँगा हाँ, मगर छः से आठ महीने तक थोड़ा सा संघर्ष की स्थिति आपको झेलनी पड़ेगी। ये दो ग्रह जो है, आप कुंडली में भी देखते हैं तो कुंडली में भी जो है आपको ग्रह की दशा देखनी चाहिए और हथेली में भी देखते हैं तो सबसे पहले ग्रहों की दशा ही देखी जाती है। रेखाएं जो होती हैं, रेखाएं उन्हीं ग्रहों के प्रभाव से चलती हैं और कुछ रेखाएं हमारी हथेली में ऐसी होती हैं जो कुछ टाइम के लिए आती हैं और अपना काम करके चली जाती हैं और हाथों की रेखाएं बदलती रहती हैं। जैसे जन्म कुंडली का वर्षफल लगता है वैसे ही हथेली में हथेलियों का भी वर्षफल लगता है। अब नौकरी के लिए जो है विस्तार के लिए होता है, चाहे काम हो चाहे नौकरी हो, आपका सूर्य। और नौकरी का मालिक जो है आपको ज्योतिष में अगर कहें तो ये मिडिल फिंगर है, इसके नीचे के इस भाग को हम नौकरी का मालिक मानते हैं ज्योतिष में। पूरी तरह नौकरी जो है शनि के अधीन होती है। जातक को नौकरी कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, किन दशाओं में मिलेगी, किन स्थितियों में परिस्थितियों में मिलेगी, इसके पीछे जो मुख्य ग्रह होता है वो होता है आपका शनि। हालांकि कारोबार के लिए, इंडिपेंडेंट प्रोफेशन के लिए बृहस्पति जिम्मेदार होता है और नौकरी वाले मामले के लिए हमारा ये शनि जो है जिम्मेदार होता है। कुछ ज़्यादा बली अवस्था में आ रखा है और आप देखोगे तो थोड़ा सी जो है वक्री अवस्था में हो चुका है और वैसे ही सूर्य भी जो है हल्के रूप से जो है वक्री स्थिति में आपको देखने को मिल रहा है। बृहस्पति विस्तार करता है ये सूर्य, और बृहस्पति जो है मान सम्मान और प्रतिष्ठा प्रदान करता है और ये शनि जो है नौकरी का मालिक है।
ये तीनों ग्रह जो है नौकरी को, व्यवसाय को किसी न किसी तरह प्रभावित करते हैं। सुंदर है, कुछ नहीं करना है आपने, थोड़ा सा जो है इसकी वक्रता खत्म करनी है, इसमें भी कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं, मगर शनि को जो है सात आठ महीने में ये ठीक हो जाएगा और निश्चित ही आप कोशिश करते रहिएगा। ये हकीकत है, निश्चित है, आपको अपनी मनोवांछित फल की प्राप्ति हो जाएगी। और मैं बहुत सुंदर आपको उपाय भी दे रहा हूँ, लिख करके भी दूंगा, और आप इसके बाद समझ में ना आए, कुछ पूछना हो आप मुझे बेझिझक कॉल करिएगा, मैं आपको जो है वो समझा भी लूँगा। पर ये निश्चित है जिस पोस्ट पे आप पहुँचना चाहते हैं वो पोस्ट बहुत सुंदर है। अब आपकी हथेली का मैं विश्लेषण करता हूँ। देखिए, उससे पहले मैं अपने जो दर्शक हैं उनसे कहना चाहूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ ही घंटी का एक आइकन आएगा, उसको भी दबाना है। सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए Palmistry से रिलेटेड, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आगे आप वीडियो की भावना में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे। देखिए, अगर हथेली को देखते हैं, आकृति देखिएगा, एक चौकोर किस्म की आकृति है और मांसल भी है हथेली। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं और कर्म पे विश्वास करते हैं, क्योंकि जब मेहनत करेंगे तभी जो है भाग्य भी साथ देगा। ऐसा ऐसे लोगों को मानना होता है, ऐसे लोगों का तर्क होता है और सोचते भी यही है। और ये बहुत ज़्यादा मेहनती है, कि योद्धा किस्म की हथेली है, हर परिस्थिति को लड़ना जानते हैं। दूसरा, हथेली का कलर हमारे सौभाग्य को बताता है, हमारी धन की स्थिति को बताता है। इस तरह का अगर हथेली में कलर हो, बहुत सुंदर पिंक लिए हुई है, तो सारे ग्रहों का प्रभाव ऐसे लोगों के ऊपर रहता है और ऐसे लोग अपने जीवन को बहुत सुंदर तरीके से जीवन का पूरा लुत्फ उठाकर जीते हैं और पैसों का ज़्यादा टेंशन ये लोग नहीं लेते हैं, क्योंकि पैसा इनके पास आता ही आता है। अब हो गया। अब हथेली में जो है उंगलियां देखो, इनकी जो सूर्य की उंगली है, जो हमारे ऊर्जा का कारक है, और जो सूर्य जो है हमारा विस्तार का कारक है, प्रसिद्धि का कारक है, अच्छी खासी लंबाई लिए हुई है। और ये जो तर्जनी है इससे कहीं बड़ी दिखाई पड़ रही है, दिखाई दे रही है ना, देखिए ध्यान से देखिए, दिख रही है।
ऐसे में जातक यशस्वी होता है, समाज में मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी, यश पाने वाले होंगे। अगर ऐसे में कोई जातक सरकारी नौकरी की कोशिश करें टाइम पे तो कामयाबी मिलती ही मिलती है। अगर धन के बारे में देखा जाए तो हमारा जो ये शुक्र है और ये जो है गुरु है बृहस्पति, इनको धन का ग्रह माना गया है। अगर शुक्र इस तरह से पुष्ट और सुंदर अवस्था में हो तो ये विलासिता देता है, लग्जीरियस लाइफ स्टाइल देता है। और गुरु इस तरह से पुष्ट और सुंदर है तो धन तो आपके पास आना ही आना है। दूसरी बात, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन हो जाता है, बराबर ये हिस्से में आ जाते हैं, दोनों बराबर तरीके से फूले हुए हैं। हालांकि शुक्र ज़्यादा फूला हुआ होता है हथेली में, इसका ढांचा ही कुछ ऐसा होता है। एक्चुअली हमारा हाथ जो है हमारी बॉडी का एक पार्ट है और ये जो होते हैं ये ऊर्जा संरक्षित करते हैं और इन्हीं की ऊर्जा से शरीर चलता है। और नौ ग्रहों में जो है ये शुक्र और ये बृहस्पति माना जाता है, ठीक है। अगर ये इन दोनों से इसी तरह उठे हुए हैं, बहुत सुंदर हैं, तो जीवन में निश्चित ही लग्जीरियस भी रहेगा और पैसा भी मिलेगा। दूसरी बात, भाग्य रेखा सबसे बड़ी रेखा होती है। भाग्य रेखा के बिना संपत्ति आपको कभी नहीं मिल सकती है। और इस तरह से सीधी बहुत सुंदर भाग्य रेखा, जब धन संपत्ति की बात हो तो भाग्य रेखा भी मुख्य रेखा होती है। और इस तरह से लंबी भाग्य रेखा का होना जीवन में निरंतर प्रगति की निशानी है। ऐसा व्यक्ति निरंतर प्रगति करता है। इस तरह की रेखा हो बहुत सुंदर तरीके से तो व्यक्ति को व्यापार में धन और वाहन जैसे सुखों से ये युक्त करती है, परिपूर्ण करती है। और भाग्य रेखा जो है इस तरह से यहाँ से चले और अपने स्व स्थान शनि मिडिल फिंगर के नीचे ही भाग्य रेखा का स्व स्थान होता है, तो निश्चित मानिए 28 साल के बाद भाग्योदय ये कराती है। और दूसरी बात देखिएगा, अगर मणिबंध, इनकी रेखाएं आप देखो बहुत सुंदर तरीके से, तीन स्पष्ट गाड़ी और सुंदर रेखाएं इस तरह से बनी हो तो कम से कम 22 वर्ष की उम्र से ही भाग्योदय के जो लक्षण होते हैं ना वो आ जाते हैं।
और कलाई में बनी जो ये रेखाएं होती है ना मणिबंध की, इनका संबंध हमारे पूर्व जन्म के कर्मों से भी है। अब वही बात आ गई जो मैंने पहले कही थी। इस तरह की अगर आपकी हथेली में तीन साफ सुथरी मणिबंध रेखाएं हैं तो हमें अच्छी विद्या और ये धन दिलाती है। इनसे ये भी ज्ञात होता है कि हमारे कर्म पिछले जन्म में उच्च रहे होंगे। देखिए, अगर हम समुद्र शास्त्र जो होता है, जिसमें जो है अंगों के बारे में और हथेली के बारे में लिखा गया है, उसमें एक श्लोक आता है इसके लिए, उसी के आधार पे हम इनका पठन करते हैं। उसमें कहा गया है ये तीन रेखाओं के बारे में, अगर अच्छा है आपका, विद्वान धनी चारु शरीरधारी सौभाग्यशाली च सुखेन जीव्यातः, अर्थात मनुष्य विद्वान, धनी, सुंदर शरीर वाला, सौभाग्यशाली होकर सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करता है, ये रेखाएं कहती है जो हमारा शास्त्र कहता है, और रियल में प्रैक्टिकल रूप में भी जो है होता है। अब इनकी दूसरी सबसे अच्छी रेखा देखें, बहुत सुंदर रेखा है, आपकी हथेली में भी है, इस तरह का कलर बना हुआ है, इस तरह की रेखाएं हैं। आज आप जैसे भी हैं, आने वाले कल आपका बेहतर से भी बेहतर होगा। देखिएगा इस तरह की बुद्ध रेखा साफ सुथरी व्यापारिक बुद्धि देती है और जातक को व्यापार में अचानक बहुत लाभ मिलता है। ये थोड़ा सा पूर्ण और विकसित हो जाए छः से आठ महीने में, बहुत साफ दिखाई पड़ने पर। और इनको सबसे बड़ा गुण इनका बुद्ध पर्वत दे रहा है। बुद्ध पर्वत देखो, ये छोटी उंगली है, इसके नीचे के भाग को बहुत सुंदर है, आप खुद देखिएगा, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर और कांति रूप में है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर होंगे, सामने वाले व्यक्ति को किस तरह प्रभावित करना है ये अच्छी तरह से जानते हैं। और ऐसे जो जातक होते हैं व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता इनको प्राप्त होती है। दूसरा, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर रखता है बुद्ध, वाणी की शक्ति बहुत गजब की होती है और ऐसा व्यक्ति हर काम को एक योजनाबद्ध तरीके से करता है, भौतिक सुख सुविधाएं भी बताता है। ऐसे व्यक्ति के पास भौतिक सुख सुविधाएं बहुत सुंदर रहती हैं। और दूसरा, बुद्ध को जो है नौ राजकुमार मानते हैं नौ ग्रहों में। जैसे राजकुमार बहुत सुंदर होता है ना, दयावान होता है ना, परोपकारी होता है ना, और आकर्षण की शक्ति उसके अंदर होती है। ऐसे ही जैसे आपका बुद्ध है, सुंदर है, आप भी बहुत सुंदर होंगे। ये पैकेजिंग का मालिक है, ये त्वचा को बहुत सुंदर बनाता है, पर्सनैलिटी को गजब करके निखारता है।
और अट्रैक्ट होते हैं लोग उसके अंदर, आकर्षण की शक्ति देता है। ये चीज़ आप में होगी और व्यक्तित्व तो बड़ा सुंदर होता है ऐसे व्यक्ति का। जो एक बार मिलता है वो कहता है हाँ यार किसी से मिला हूँ मैं जीवन में। बहुत सुंदर व्यक्तित्व होता है, बहुत अच्छा बुद्ध है, आपको नौजवान रखेगा हर टाइम। बहुत सुंदर गुण है आप बुद्ध के। बुध ही ऐसा ग्रह है जो आपको जो है धन के मामले में, भौतिक सुख सुविधाओं के मामले में, आपके व्यक्तित्व के मामले में आपको सर्वोपरि बनाए हुए है। ये ग्रह सबसे सुंदर है और आप भी जो ठान लोगे उसको करने की हिम्मत भी रखते हैं। ये आपकी उंगली कह रही है, लंबवत खड़ी है। ऐसे व्यक्तियों के अंदर व्यापारिक गुण अधिक होते हैं। जरूरी नहीं वो व्यापार करे, पर व्यापारिक गुण होते हैं। और अगर हम देखें छोटी रेखाओं की बात करें, निम्न मंगल से एक रेखा आप देख रहे होंगे सूर्य की ओर ये जा रही है, सुंदर रूप से जा रही है। छः से आठ महीने में पूर्णता आएगी, अभी पूर्णता नहीं आई है, मगर सभी जो है चीज़ें ऐसी बता रही हैं छः से आठ महीना, चाहे नौकरी हो चाहे योग बन रहे हैं जो आपके योग ऐसे ही बनते हैं। देखो सभी चीज़ें एक ही तरफ इशारा करने लगे तो एक योग बनने को तैयार हो जाता है, उसका बेसिक जो है तैयार होने बैठ जाता है। मान, प्रतिष्ठा, सम्मान, सरकार द्वारा लाभ और यश में ये वृद्धि करेगी। एक और राहु रेखा है, इसको भी दिखाने की कोशिश करूंगा। अभी पूर्णता नहीं गई है, बुध की ओर जा रही है, सुंदर सी बात है ये। और जब भी राहु रेखा किसी पर्वत पे जाती है तो उस ग्रह के गुणों में वृद्धि करती है। 2021 के आरंभ या 2020 के नवंबर दिसंबर से ये पुष्टता में आएगी, वही छः से आठ महीने। और निश्चित ही व्यापार में अपार सफलता या किसी वैज्ञानिक सफलता में ये निश्चित ही जो है सहयोग करेगी। और दूसरी बात, अगर भाग्य रेखा भी जो है इस तरह की होती है बहुत सुंदर, तो ये डेफिनेटली, क्योंकि भाग्य रेखा तो है, इसको पूर्ण होते ही व्यक्ति एक नहीं दो स्रोतों से पैसा अवश्य कमाएगा और इनका बेस भी वही है, एक नौकरी से और एक जो है साइड बिजनेस से, एक डायरेक्ट इनकम एक इनडायरेक्ट इनकम, पैसिफिक इनकम जिसको कहते हैं। निश्चित ही आपके भाग्य में दो स्रोतों से पैसा है और नौकरी भी आपके भाग्य में है। थोड़ा कोशिश करिएगा, थोड़ा धैर्य रखिएगा और जो उपाय दूंगा विधिवत तरीके से करिएगा, क्योंकि नौकरी का मालिक को संतुष्ट करना, उसको प्रसन्न करना बहुत ज़रूरी है। अब एक सुंदर और रेखा देखें, अब एक अगर देखें तो पहले इस तरफ देखें, ऊपरी मंगल की तरफ देखें, बहुत कम दिखाई पड़ रही है, ये आप ही देख सकते हैं, मगर मुझे तो दिख रही है ये यहाँ से एक रेखा यूं जा रही है, पर थोड़ा महीन है, थोड़ा महीन है, सूर्य तक जा रही है ऊपरी मंगल से, ज़्यादा दिखाई नहीं दे रही है। और यहाँ से ये रेखा आ रही तो यहाँ पे गुणा का चिन्ह भी हो रहा है। ऐसे लोगों की तरक्की जब ये रेखा यहाँ से जाती है सूर्य तक जाती है, ये रेखा हद से ज़्यादा तरक्की कराती है और एक धन रेखा कहलाती है। और ये धन जो है छोटा मोटा धन नहीं देती है, ये करोड़ों में धन देती है। जिसकी हथेली में है, मैं फिर कह रहा हूँ, जिसकी हथेली में ये रेखा स्पष्ट तरीके से है, भले ही महीन है पर है स्पष्ट तरीके से, वो अगर आज चार पांच लोगों के नीचे काम कर रहा है, कल वही आदमी पाँच छः सौ लोगों के ऊपर काम करेगा, उसके अंडर में होंगे पाँच छः सौ। ये इतनी प्रभावशाली रेखा है, ये संयोग बनाती है। ये किसका? मंगल और सूर्य का, पराक्रम और विस्तार का। ये भी ऊर्जा का कारक है, ये भी ऊर्जा का कारक है, और ये रेखा इन दोनों को बांध रही है। समझने की कोशिश करें किस तरह से योग बनता है। ये रेखा, ये पराक्रम है, ऊर्जा का कारक है, इसका रंग लाल है, और ये संबंध बना रही है आपके ऊर्जा का कारक को। अगर सूर्य न हो तो आप खुद जानते हैं कि इस पृथ्वी पे भी जीवन नहीं होगी और ज्योतिष की गणनाएं भी नहीं होंगी, इसलिए सूर्य बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपका मंगल नहीं है तो आपका मन का साहस नहीं होगा, और जब आपके अंदर पराक्रम ही नहीं होगा आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इन दोनों को जो जोड़ता है, बहुत कम हथेलियों में ये रेखा होती है। ये रेखा जिसकी हथेली में होती है, ऐसे लोगों की तरक्की घर से बहुत दूर होती है, और आप हैं भी घर से बहुत दूर। और ये रेखा विदेश से अच्छा खासा धनयोग बनाती है, आप हैं भी विदेश में, लेकिन बीच में जो ये एक्स का चिन्ह है ना, क्रॉस का चिन्ह बन रहा है, ऐसे जातकों को आघात होता है। इस रेखा के होने से सजगता भी बहुत ज़रूरी होती है। किसी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। यदि कोई करता भी हो इस प्रकार का जातक, तो किसी के साथ बैठ के <coughs> सॉरी किसी के साथ बैठ के नशा न करें, अकेला कर सकता है। और दूसरे, जब मंगल की बात आई तो इनकी हथेली में एक और ऊपरी निम्न मंगल की बात करें। निम्न मंगल में देखोगे आप, बहुत शानदार रेखा, इसको कहते हैं मंगल पे मंगल रेखा, क्योंकि ये मंगल की रेखा है, मंगल पे है।
बहुत सुंदर दिखाई पड़ रही है। ये देखो, बिना कलर के देखो, बहुत सुंदर दिखाई पड़ रही है। और कलर करें तो ये इस तरह की रेखा ये छोटी है। ऐसे लोगों को दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलता है। दूसरी ये धन रेखा भी है, ये रेखा धन भी देती है। ऐसे लोगों को जमीन जायदाद का बड़ा लाभ मिलता है। एक से ज़्यादा घर इन लोगों के होते हैं, पैतृक संपत्ति भी होती है और अपने कमाई हुई पैसों से भी ये लोग घर खरीदते हैं। निश्चित ही घर का सुख इन लोगों को मिलता है। पावरफुल रेखा है। और दूसरी बात, अत्यंत ही प्रतिभाशाली और तीव्र बुद्धि के मालिक होंगे। सोचने और समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से होगी और जीवन काल में जो निर्णय एक बार लेते हैं उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य रखते हैं। और ऐसे जो लोग होते हैं, चाहे महिला हो या पुरुष हो, और वैसे ही शास्त्रों के अनुसार देखा जाए, अब तो लोग अलग तरीके से देख रहे हैं, मगर जो इसका मूल है, शास्त्र है, वो यही कहता है कि जो हमारी महिलाएं हैं उनका बायां हाथ और जो हमारे पुरुष हैं उनके दायां हाथ ही देखना चाहिए, ये ही शास्त्रोक्त है। और ऐसे व्यक्ति चाहे महिला हो या पुरुष हो, जीवन में एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य या लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती ना, तब तक आप जैसे लोग विश्राम नहीं लेता है। हाँ, आपका व्यक्तित्व तो अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली और प्रभावशाली होता है। अब दूसरी चीज़ देखें, एक बहुत ही अच्छी चीज़ और दिख रही है आपकी हथेली में। पहले वही देखते हैं फिर और करते हैं। अंगूठे को एक बार देख लेते हैं। देखिएगा, इच्छा शक्ति देखिएगा, व्यक्ति की इच्छा शक्ति बहुत सुंदर होनी चाहिए और इनकी इच्छा शक्ति बहुत सुंदर है, तभी जीवन में कुछ कर पाता है। दूसरी बात, तर्क शक्ति भी बेहतर बता रही है। अपनी बातों को दूसरों को समझाने में ऐसे व्यक्ति निपुण होते हैं, बहुत ज़्यादा निपुण होते हैं। और इन दोनों के बीच में देखिएगा एक शानदार आकृति जो है आपको दिखाई पड़ रही है, बहुत सुंदर आकृति है, यव इसे कहते हैं। इंगित कर रही है आप काफ़ी सुखी और सौभाग्यशाली होंगे। ऐसे लोगों को अपनी कमाई के पैसों का अपना घर का सुख मिलता ही मिलता है। और जो इनका शुक्र बता रहा है वो आगे भी बता रहा है, या तो उसी घर को आप बहुत अच्छा मेंटेन करोगे या तो आप नया घर जरूर खरीदेंगे इसी 2020 में। इसी 2020 के चाहे 2021 के मानी आते आते खरीद लें, पर 2020 में आपको घर का सुख जरूर मिलेगा, चाहे उसी को बहुत सुंदर करें जो आपका होगा, पर जरूर है। ये चीज़ बता रही है, ये कराती है।
भावुक भी होंगे, इमोशनल भी होंगे। दूसरी बात, तहजीब पसंद होंगे, अच्छे सलीके से जीवन जीना जो है आपको बहुत अच्छा लगता है। और ऐसे जो लोग होते हैं, चाहे महिला हो या पुरुष हो, कम पैसे में भी बहुत अच्छे से रह लेते हैं। थोड़ा दिखावा भी आपको पसंद है, क्योंकि फिर चलते हैं हम रवि रेखा पे, सरस्वती रेखा पे। थोड़ा जो है ये डेवलप है तो इन गुणों में को जो है वृद्धि करती है, ये बढ़ा रही है। अच्छे से पहनना, अच्छे से अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन करना, ये सारी चीज़ें आपके साथ जुड़ी हुई हैं। सज संवर के रहना, बहुत सुंदर दिखना, कोशिश करना, ये चीज़ें हैं। अब ग्रहों की बात करें, ग्रह क्या बता रहे हैं, देखिएगा। ये अंगूठा है, इसके नीचे के भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं। ये शुक्र जो है भौतिक सुख सुविधाओं को यहीं से देखा जाता है, आपकी लाइफ स्टाइल को, आपके व्यक्तित्व को और सुख को, परिवार का सुख को। देखो पहले इस शुक्र के बारे में जानते हैं, फिर मैं जो है आपके ऊपर क्या प्रभाव डाल रहा है उसको बताता हूँ। देखिए शुक्र अगर देखें तो ज्योतिष में आचार्य कहते हैं इसको, गुरु भी कहा जाता है, क्योंकि अगर हमारी जो पौराणिक मान्यताएं हैं उनके अनुसार अगर देखा जाए, आपने भी पढ़ा होगा कि इनको दैत्यों का गुरु मानते हैं, तो निश्चित तौर से जो है इनके अंदर एजुकेशन की क्वालिटी है। भाई गुरु है तो क्वालिटी तो होगी, गुरु होने का सामर्थ्य भी होगा। और शुक्र जो है जीवन में जो है सलाह देने का कार्य करता है, इसीलिए जो है हमारे ज्योतिष में इसे गुरु कहते हैं। दूसरा, आपको जीवन में जैसा भी सुख हो, अच्छा हो, बुरा हो, जैसा भी हो ना, इसके पीछे भी शुक्र होता है, चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, बिना शुक्र के पुष्ट हुए हथेली में सुख नहीं मिल पाता है। और तीसरी बात, वैवाहिक सुख। सुख शुक्र को कलत्र कारक कहते हैं, मैरिटल लाइफ का मालिक इसको मानते हैं। आपकी हथेली में जैसा ये शुक्र जो है पुष्ट अवस्था में है, उठा हुआ है, बहुत अच्छा है, मजबूत है, तो आपका शुक्र बेहतर है। आपके पास ग्लैमर जरूर होगा, चमक होगी, नाम और यश होता है, चकाचौंध रहेंगे और हमेशा रहेंगे, ये चीज़ ध्यान रहना, चकाचौंध रहेगा। बढ़िया घड़ी पहनना, बढ़िया पेन रखना, अच्छे जूते पहनना, ये जो टेंडेंसी है ना, ये शुक्र से ही पैदा होती है, क्योंकि ये शुक्र हमारा ग्लैमर को अट्रैक्ट करते हैं। सुंदर घर और गाड़ी, सुंदर पारिवारिक सुख, शुक्र बहुत अच्छा दे रहा है, बहुत सुंदर दे रहा है। वर्तमान स्थिति देखें, बहुत सारी आ गई हैं इसमें लाइनें। सोच बहुत ज़्यादा रहे किसी एक विषय पे, थोड़ा मानसिक परेशानी भी चल रही है, चिंता भी कर रहे हैं, सब कुछ होते हुए भी। और दूसरा, अगर इस तरह से रेखा देखी जाए तो यूँ परिवार के प्रति समर्पण की भावना तो रहेगी, मगर जीवन में जो है संघर्ष भी जरूर रहेगा। सब कुछ होते हुए भी संघर्ष है, उतार चढ़ाव है जीवन में। और ये रेखाएं जो है इस तरह से अगर चली जाती हैं, जीवन रेखा को छू रही हो, तो लगातार उतार चढ़ाव बना रहेगा, संघर्ष लगातार बना रहेगा। भले ही संघर्ष के साथ जीवन का लुत्फ भी होगा, पैसा भी आएगा, तरक्की भी मिलेगी, सब कुछ रहेगी, बड़ी कोई हानि नहीं है। स्वास्थ्य भी बहुत सुंदर रहेगा। अचल संपत्ति का भी आपको जो है मंगल लाभ दे रहा है और लाभ की स्थिति में रखेगा। थोड़ा सा क्रोधी स्वभाव ये दे सकता है और थोड़ा सा बृहस्पति ईगो प्रॉब्लम दे सकता है, इससे थोड़ा अपने को कंट्रोल में रखिएगा। ये दो चीज़ें अपने को कंट्रोल में निश्चित तौर पे रखिएगा, क्योंकि गुस्सा तो चलो नहीं भी आएगा, मगर ईगो प्रॉब्लम आप समझेंगे नहीं, आप में आ सकती है, बृहस्पति दे सकता है। दूसरी बात अगर कहें, भाग्य रेखा की हमने पहले ही बात कर ली, इस तरह से देखें, इसी को देखते हैं पहले। एक सुंदर मछली का चिन्ह है और इसका जो है ना शनि पर्वत से इसका मुंह शनि की ओर है। ये धार्मिक प्रवृत्ति के ऐसे लोग होते हैं। दूसरा शनि से संबंध बना रही है तो जो नौकरी की कल्पना है आपकी, इसमें ये जो है पावरता देगी, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाएगी, मगर जब शनि जो है बकरी अवस्था से बाहर निकल जाएंगे, क्योंकि नौकरी के मालिक जो है वही है। दूसरी बात, माइंड रेखा अगर देखें तो बहुत सुंदर है, चंद्रमा से मिलान होता है तो बुद्धि के साथ कल्पना मिल जाती है, क्रिएटिव बहुत ज़्यादा व्यक्ति हो जाता है ऐसे में, और हरदम अपने जीवन काल के लिए अच्छी से अच्छी योजनाएं बनाकर चलता है। लंबी और हवाई यात्रा का भी ऐसे व्यक्ति को लाभ मिलता है, क्योंकि चंद्रमा बहुत सुंदर है और मन का जो मालिक है वो भी चंद्रमा है। चंद्रमा बहुत सुंदर होने से व्यक्ति बहुत सुंदर पॉजिटिव भी सोचता है। थोड़ा सा शुक्र में इस तरह से अगर चिन्ह आ जाते हैं तो व्यक्ति थोड़ा चिंतातुर भी रहता है, सोचता भी बहुत ज़्यादा है और डीपली किसी चीज़ में चल जाता है तो थोड़ा मानसिक परेशानी जो है व्यक्ति के अंदर आ जाती है, इससे थोड़ा बचना चाहिए। एक छोटी सी रेखा देखें ऊपर से आ रही है, ये व्यक्ति के अंदर राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता को दिखाती है कि बहुत सुंदर होगी और विदेशी भ्रमण के राह ऐसे व्यक्ति को आसान हो जाती है।
अगर हम तर्जनी उंगली देखें, नेतृत्व क्षमता के गुण थोड़ा हल्के हैं सूर्य के गुण से, मगर ठीक है। और इसको देखें बृहस्पति को, बहुत सुंदर है, स्वयं भी उन्नति करेंगे और ये विशेष गुण है आपके अंदर, खुद भी उन्नति करेंगे, जो आपके संसर्ग में आएगा, आपसे जुड़ेगा, उसकी भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे, स्वाभिमानी होंगे, परोपकारी होंगे। और सबसे बड़ी बात है कि अपनी बातों का ऐसा व्यक्ति निर्वहन करने वाला होता है और प्रतिष्ठा के मामले में, धन के मामले में ये बहुत अच्छा रहेगा। उच्च पदस्थ अधिकारी ऐसा व्यक्ति होता है। बृहस्पति थोड़ा यहाँ पे उठा हुआ है, थोड़ा खाने पीने के ज़्यादा शौकीन होते हैं, थोड़ा ईगो प्रॉब्लम ना आए, इस और भी जो है आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होगा। उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। इस तरह से अगर धार्मिक प्रवृत्ति को तो ये बताती है, कहीं ना कहीं व्यक्ति के अंदर धार्मिक प्रवृत्ति आ जाती है, पर दूसरी चीज़ ये भी बताती है कि देखिएगा, ऐसे व्यक्ति के अंदर टीचिंग की क्षमता बहुत अच्छी होती है, अपने विषय में ऐसा व्यक्ति जो है बहुत ज्ञाता होता है और अपने विषय को समझाने में भी, टीचिंग देने में भी बहुत अच्छा रहता है। दूसरा, कुशल प्रशासक के गुण भी ऐसे व्यक्ति के अंदर रहते हैं। ऐसा व्यक्ति अपनी लगन और मेहनत से आगे बढ़ता है और साधारण परिवार में भी अगर ऐसे व्यक्ति ने जन्म लिया हो तो निश्चित ही अपनी जीवन में जो है बहुत उच्च पद को पा लेता है। इसको थोड़ा और पावरफुल बनाने के लिए इस चिन्ह को मैं उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। बहुत सरल एक रूटीन के हिसाब से हम उपाय देंगे। हृदय रेखा किसका प्रभाव? बृहस्पति का। बृहस्पति कौन? गुरु। गुरु मतलब सबसे बड़ा, सबसे महान। गुरु मतलब धन, दृढ़ निश्चयी, आदर्शवादी जीवन, आदर्शवादी व्यक्तित्व और रिश्तों के प्रति सदैव जो है मन में बहुत अच्छा जो है विचार रहेगा। और दूसरी बात, इसको देखिएगा, ये देखिएगा, निश्चित ही आप जो है आपने या तो ज़मीन खरीद चुके होंगे या आप खरीदेंगे, पर खरीदेंगे अपने जीवन में। शनि की हमने बात कर ली, सूर्य की हम बात करें, सूर्य भी आपका बहुत अच्छा है, सूर्य की उंगली भी बहुत अच्छी है, पहले ही बात कर चुका हूँ। यहाँ पे एक जो है पूरा नहीं बन पा रहा है मछली का चिन्ह, अगर बनता है तो जीवन में बहुत ज़्यादा तरक्की को दिखाता है। एक अगर देखा जाए तो अगर हम देखें तो इस तरह से जो है एक बनता हुआ दिखाई दे रहे हैं शुक्र वलय।
इसको इस तरह से समझे, देखिएगा जब ये पुष्ट होगा, जहां एक व्यक्ति हजार रुपये कमाता है वहां ऐसा व्यक्ति एक लाख रुपए कमाता है। इसमें ज़्यादा नहीं बोलूँगा मैं। हमने बुध की भी बात कर ली, बहुत सुंदर है। ऊपरी मंगल की हम बात करें, साहसी होंगे, दृढ़ निश्चयी होंगे, दृढ़ता और संतुलन होगा, पराक्रम रहेगा। अगर हम इस क्षेत्र की बात करें, बहुत सुंदर है और पहले ही यात्राओं को बता रहा है कि बहुत सुंदर यात्राएं, आप सुखद यात्राएं आपके जीवन में होंगी। ऐसे व्यक्ति छल कपट से दूर रहते हैं, हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता रहती है, सुंदर रहता है व्यक्ति, सुंदर सोच का भी मालिक रहता है और ये चंद्रमा जो है यात्राओं को भी बहुत सुखद बनाता है। बहुत सुंदर है आपके। अब आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण हमने कर लिया है। एक नज़र में अगर देखें तो साहसी हैं, दृढ़ निश्चयी हैं, मेहनती हैं, कर्म पे ज़्यादा भरोसा करते हैं और दूसरा बात अपने जीवन का लुत्फ उठाते हैं, हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेल लेते हैं। धन के मामले में जीवन बहुत सुंदर है। मकान का इसी 2020 में बहुत सुंदर योग बन रहे हैं, या तो पुराने घर को ही ठीक करेंगे या नया घर खरीदेंगे 2020 के जाते जाते। दूसरी बात, नौकरी के छः से आठ महीने में बहुत सुंदर नौकरी की प्राप्ति आपके जीवन में लिखी हुई है, जो आपको मनोवांछित फल की आपको प्राप्ति होगी। उसके लिए शनि को थोड़ा सा ठीक करना है, उसका उपाय दूंगा। सबसे ज़्यादा प्रभाव आपकी इन रेखाओं का, भाग्य रेखा का और ये बिजनेस रेखा का आपके जीवन में पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा प्रभाव इन ग्रहों का जो है आपके जीवन में पड़ रहा है, इन तीन ग्रहों का, आपका शुक्र का जो विलासिता हमेशा दे रहा है, धन दे रहा है और आपके व्यक्तित्व को निखार रहा है। और जो है ये धन और वाहन आपके पास जरूर होगा और निश्चित ही जीवन में व्यापार का भी लाभ मिलेगा। और राहु रेखाएं बता रही हैं कि जीवन में दो तरफा लाभ मिलेगा। एक तरफ से मैंने सारे क्वेश्चनों का आंसर भी आपका दे दिया है, फिर भी कुछ रहता है आप बात भी कर सकते हैं मुझसे या व्हाट्सएप पे भी लिख सकते हैं। और जो उपाय दे रहा हूँ उसको विधि के अनुसार करिएगा, निश्चित ही जीवन काल में बहुत बड़ा लाभ जो है होगा।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।